सभी को नमस्कार, मैं Rajesh Lakhera, assistant professor chemistry, government college. आज अपना टॉपिक है एफ ब्लॉक के तत्वों में चुंबकीय गुण। एफ ब्लॉक के तत्व हैं वो डी ब्लॉक के तत्वों की भांति चुंबकीय गुण रखते हैं, लेकिन डी ब्लॉक के तत्वों में जो चुंबकीय गुण जिस सूत्र की सहायता से ज्ञात कर सकते हैं वैसे एफ ब्लॉक के तत्वों में ज्ञात नहीं कर सकते। इसका कारण क्या है, चुंबकीय गुण उत्पन्न कैसे हो जाते हैं, इसे समझो कि कोई भी एटम होता है उसके अंदर एक नाभिक होती है, नाभिक में न्यूट्रॉन व प्रोटॉन पाए जाते हैं, नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन निश्चित कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। कक्षाएं काफी हो सकती है, पहली कक्षा, दूसरी कक्षा, तृतीय कक्षा, बहुत से इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। एक इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं, इलेक्ट्रॉन है वो नाभिक के चारों ओर घूमता है, यानी कि नाभिक के चारों ओर घूमता है, जिसके कारण एक धारा बहती है, यानी कि एक अल्प धारा आई बहती है इस इलेक्ट्रॉन के कारण, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर चार्ज है और धारा में क्या होते हैं, आवेश प्रवाह की दर को ही धारा कहा जाता है, और प्रवाहित होने वाले इलेक्ट्रॉन ही होती हैं, तो इलेक्ट्रॉन है वो ऐसे गति कर रहा है, इसका मतलब एक धारा बह रही है, और धारा की दिशा इलेक्ट्रॉन की दिशा के विपरीत होता है, जैसे जिसे आप मैक्सवेल के सिद्धांत के द्वारा व्याख्या करते हैं। इस गति के कारण एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है और एक चुंबकीय आघूर्ण उत्पन्न हो जाता है, क्योंकि ओर्स्टेड नाम के एक वैज्ञानिक ने बताया था कि कोई भी जहां भी धारा बहती है तो धारा जहां धारा बहती है उसके चारों तरफ एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न जरूर होता है। इसके अलावा इलेक्ट्रॉन अपनी अक्ष पर भी घूमता रहता है। ये इलेक्ट्रॉन है वो अपनी अक्ष पर स्पिन मोशन करता है, जिसके कारण भी एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, तो और एक चुंबकीय आघूर्ण उत्पन्न हो जाता है, जिसे अपने स्पिन मोशन के कारण चुंबकीय आघूर्ण है, इसे इसीलिए इसके पैर में म्यू एस लगा दिया, इसका मतलब ये स्पिन है। स्पिन मोशन के कारण चुंबकीय आघूर्ण उत्पन्न होता है। उसकी गणना spin only formula चक्रण मात्र सूत्र की सहायता से की जा सकता है। और चक्रण मात्र सूत्र क्या होता है, म्यू बराबर एन एन प्लस टू का अंडररूट, बोहर मैग्नेटॉन में इसके मान होते हैं। एन यहाँ पर क्या है, एन यहाँ पर नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन है, नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन है।
तो यानी कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, और अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है और एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है उसकी स्पिन होती है स्मॉल एस का मान प्लस वन बाई टू या माइनस वन बाई टू होता है। तो एन इलेक्ट्रॉनों की स्पिन कितनी हो जाएगी कि ए, बड़ा एस कहते हैं, बड़ा एस सभी एस है उनको जोड़ा जाता है, इसको एस एस कपलिंग कहा जाता है। कोई भी जोड़ होता है उसे एस एस कपलिंग कहा जाता है। यानी कि पहले इलेक्ट्रॉन की स्पिन मान लो प्लस वन बाई टू, दूसरे की प्लस वन बाई टू, तीसरे की प्लस वन बाई टू, चौथे की प्लस वन बाई टू है, जितनी भी है इन सभी को जोड़ दिया जाए तो जो बड़ा एस आता है, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन की स्पिन वन बाई टू होती है, दूसरे की भी वन बाई टू, तीसरे की भी वन बाई टू, तो जितने भी हैं उनको जोड़ दिया जाए तो बड़ा एस का मान क्या हो जाएगा, एन बाई टू। एन यहाँ पर क्या है, अनपेयर इलेक्ट्रॉन की संख्या है। टू को इधर ले जाओ तो एन की जगह आप क्या लिख सकते हो, हमेशा टू एस कह सकते हैं। एन लिख दो चाहे टू एस लिख दो। ये सूत्र जो spin only formula है, म्यू एस बराबर क्या होता है, एन एन प्लस टू का अंडररूट बोहर मैग्नेटॉन में होता है। और म्यू एस की जगह क्या लिख, एन की जगह क्या लिख दें अपने, two S two S plus two का अंडररूट बोहर मैग्नेटॉन में लिख दे। तो इससे कहा जाता है spin only formula, चक्रण मात्र सूत्र। टू को बाहर निकाल लो आप तो म्यू एस का मान क्या हो जाएगा, टू को बाहर निकालो, टू पहले से है, टू टू फोर हो जाएगा, फोर एस एस यहाँ से टू बाहर आ गया, यहाँ से बाहर आ गया, तो यहाँ पर क्या बचेगा एस, तो यह आ जाएगा म्यू एस का मान four S S plus one. यानी कि यहाँ से ये स्पिन मोशन के कारण चुंबकीय आघूर्ण आया है, यानी कि इसमें सभी प्रकार की मोशन को शामिल नहीं किया गया है, केवल स्पिन मोशन को शामिल किया गया है। तो इसीलिए इस सूत्र को spin only formula कहा जाता है। ये सभी सूत्र हैं वो कौन से सूत्र हैं, इनका नाम दिया गया है spin only formula, यानी कि ये चक्रण मात्र सूत्र है, चक्रण मात्र सूत्र है। तो चक्रण मात्र सूत्र की सहायता से चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात किया जा सकता है। डी ब्लॉक के तत्वों में तो चक्रण मात्र सूत्र से जो चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात किया जाता है वो वैसा ही आता है जो यानी कि टोटल चुंबकीय आघूर्ण के इक्वल आता है, यानी कि स्पिन गति का डी ब्लॉक में तो स्पिन गति का ही योगदान होता है, लेकिन यहाँ पर अपने एफ ब्लॉक के तत्वों में जो यहाँ से जो चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात किया जाता है वो कुल चुंबकीय आघूर्ण के इक्वल नहीं आता है। यानी कि अपने ऐसे कहते हैं म्यू टोटल है वो mu S plus mu L, यानी कि जो कक्षीय गति है, इस प्रकार से इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर गति करता है, उसका जो उत्पन्न चुंबकीय आघूर्ण होता है वो उसको नगण्य नहीं माना जा सकता। डी ब्लॉक में तो ये इसको नगण्य माना जा सकता है, तो जो म्यू एस आता है वो ही म्यू टोटल होता है, लेकिन एफ ब्लॉक में इसको नगण्य नहीं माना जा सकता है। तो इसका मान क्या होता है, इसका फिर नया फॉर्मूला क्या होगा, इसे देखते हैं।